आप सभी लोग telegram ज़रूर चलाते होंगे और चलाएंगे भी क्यों नहीं, क्योंकि इसमें खासियत इतना ज़्यादा है। और इतने फीचर के साथ एक सवाल तो मन में ज़रूर आता है, क्या telegram safe है या नहीं है। अगर खासियत की बात किया जाए तो इसमें यूज़र नेम बेस्ड जो है सर्चेज है, आपको जो है मोबाइल नंबर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सीक्रेट चैट है। इसके साथ साथ जो है सबसे ज़्यादा यहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है लेटेस्ट मूवी डाउनलोड करने के लिए, एचडी मूवी डाउनलोड करने के लिए, और जो लोग स्टडी ग्रुप से जुड़े हुए हैं उनके लिए तो ये वरदान साबित हो रहा है आज के डेट में जो जनरल कंपटीशन की तैयारी करते हैं वो, और जो लोग जो है नॉर्मली कोई चीज़ पीडीएफ डाउनलोड करना हो, स्टडी क्लासेस का हो या कोई लेटेस्ट मूवी का हो, इसका धड़ल्ले से इस्तेमाल यहाँ पे करते हैं। लेकिन मन में एक सवाल ज़रूर आता है कि क्या telegram हमारे लिए सेफ़ है या नहीं है। और ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि आज के बढ़ते इंटरनेट बैंकिंग, मोबाइल बैंकिंग के दौर में हम सभी के मोबाइल में जो है फ़ोन पे, गूगल पे या कोई ना कोई यूपीआई एप्लीकेशन होता है। और साथ साथ जब telegram इंस्टॉल करते हैं और इसमें आपका जो है कम्प्लीटली जो है प्राइवेट इमेज, प्राइवेट वीडियोज रहता है, जिसके कारण डर लगा रहता है कि अगर कोई गलत एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया और जिसका इस्तेमाल करके कोई हैकर या कोई जो है बैड पर्सन जो है वो आपके डेटा को लेकर के चला गया, तो ऐसे में आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदायक हो जाएगा। तो मन में ये सवाल है, तो इसका आंसर है telegram safe भी है और telegram safe नहीं भी है। अब आप कहेंगे यार ऐसा कैसे बोल रहे हैं कि telegram safe भी है और telegram safe नहीं है। अगर ऐप वाइज कहा जाए, जैसे व्हाट्सएप है इसी तरह से telegram है, तो अगर ऑथेंटिसिटी की बात किया जाए तो एकदम जेन्युइन एप्लीकेशन अगर आपके मोबाइल में है telegram का, तो आपको कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आपका कहीं डेटा लीक होने का चांसेस नहीं है। मतलब कि सिक्योरिटी वाइज अगर देखा जाए तो telegram का ओरिजिनल एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा सिक्योर माना जाता है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक फीचर जो व्हाट्सएप में है और जो telegram में नहीं है वो है चैट वाला जो है एंड टू एंड इंक्रिप्शन की बात है। लेकिन अगर मैं कहूँ यहाँ पे रिस्क फैक्टर की बात कि कहाँ पे जो है telegram ज़्यादा रिस्की हो जाता है, तो वो हो जाता है कि आप जब कोई लेटेस्ट मूवी डाउनलोड करने के लिए चलते हैं, कोई पायरेटेड मूवी डाउनलोड करने के लिए चलते हैं, कोई ऐसा मूवी जो अभी हाल हाल में जो है सिनेमा हॉल में रिलीज हुआ है, लेकिन आप चाहते हैं नहीं मैं telegram पर एचडी में भी लेटेस्ट मूवी देख डालूँ, सिनेमा हॉल में नहीं जाऊँ, तो वहाँ पे दूसरी बात है कि जितने भी एडल्ट टाइप के वेब सीरीज है ये सब या एडल्ट इमेजेज है ये सब देखने के लिए लोग telegram पे ज़्यादा आते हैं, नए यूथ आते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा रिस्की इसलिए बन रहा है क्योंकि ये जो बैड गाइज जिसको कहते हैं, जो आपके डेटा चोरी करने के लिए आते हैं, जो आपके मोबाइल में घुस करके स्पाईवेयर डाल करके और चाहते हैं कि आपके मोबाइल का प्राइवेट वीडियो, ऑडियो, इमेजेज, इसके बाद कैमरा का जो है परमिशन ले ले, सारा डेटा ले ले, तो वो लोग क्या करते हैं, मूवीज लिंक के थ्रू आते हैं, इस तरह के पोर्टल के थ्रू आते हैं। जैसे ही आप वहाँ पे कुछ ऐसे लिंक को क्लिक करते हैं जिससे होता यह है कि मालवेयर के साथ साथ जो है स्पाईवेयर हो गया, एडवेयर हो गया, एटसेट्रा, बहुत सारी चीज़ जो आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाता है, बैकडोर में इंस्टॉल हो जाता है और काम करते रहता है और आपको पता भी नहीं चलता है। तो ऐसे में मैं आपको कहूँगा कि अगर आप जो है अच्छे पर्पस के लिए टेलीग्राम का इस्तेमाल करना चाहते हैं, स्टडी पर्पस से करना चाहते हैं, कोई ऐसा चैनल है, कोई ऐसा ग्रुप है जहाँ पे जो है क्विज है, जहाँ पे जो है प्रिपरेशन कराया जाता है, तो ऐसे में आपके लिए बहुत बेहतर है। चैट वाइज के लिए भी बहुत बेहतर है, मैसेजिंग पर्पस के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि यहाँ पे लगभग लगभग वो फीचर जो आज के डेट में व्हाट्सअप जो है चला रहा है वो टेलीग्राम से कॉपी किया है और बहुत ऐसे फीचर है टेलीग्राम में जो अभी भी व्हाट्सअप में नहीं आया है और बाद में आने वाला है। तो अगर कंपेयर किया जाए व्हाट्सअप और टेलीग्राम में तो टेलीग्राम अभी जीत जाता है फीचर वाइज के लिए। लेकिन हाँ, व्हाट्सअप चूंकि जो है फेसबुक का पार्ट है, जिसके कारण से इसका प्रमोशन जो है ये जो है कॉर्पोरेट से टाइप करके, इसका गवर्नमेंट से टाइप करके इसका इस्तेमाल ज़्यादा करवा रहा है, जिसके कारण से व्हाट्सअप को लोग ज़्यादा जो है प्रायोरिटी दे रहे हैं और टेलीग्राम को जो है जो इच्छुक है, यूजर हैं, जो इंटरेस्टेड हैं, वही सब वहाँ पे चला रहे हैं। लेकिन जो लोग जो है आज के डेट में पायरेटेड चीज़ और मूवी के लिए जा रहे हैं, वहाँ पे इसके लिए बहुत बड़ा खतरा है। तो मैं आप लोग से रिक्वेस्ट करूँगा कि कोई भी इस तरह के चैनल हो टेलीग्राम पे जहाँ पे मूवीज हो या इलीगल चीज़ मिल रहा हो, वहाँ पे जो है आपको जो है लिंक दे करके और कहा जा रहा है डाउनलोड करने के लिए, तो वो आपके लिए रिस्की चीज़ हो सकता है। याद रहे, मैं आपको फिर से रिमाइंड करना चाहता हूँ, सिंपल एक पीडीएफ फाइल भेजकर भी आपके मोबाइल का सारा डाटा कॉपी किया जा सकता है। ऐसे में ज़रा सोचिए कि अगर इमेजेज हो, वीडियोज हो, पीडीएफ हो और ये सब जो है बैड गाइज जो है अपना प्रैक्टिस करने के लिए किसी मूवीज वाले जो है चैनल बना करके और इसके बाद सर्कुलेट इंटरनेट पे कर देता है, तो कितने लोगों का प्राइवेसी रिस्क पे आ जाता है। अब आप नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आप टेलीग्राम का इस्तेमाल किस पर्पज़ से करते हैं।